Hello friends, welcome to my TET class. Friends, आज हम देखेंगे बाल विकास और बाल विकास की हमारा तीसरा अभ्यास होगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं प्रश्नों को, देखते हैं पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है यहाँ पे कि शिक्षक का बर्ताव होना चाहिए, यानी कि शिक्षक का व्यवहार कैसा होना चाहिए, ये आपको दिया है। आपके ऑप्शन है प्रशासनात्मक, शिक्षाप्रद, आदर्शवादी, निर्देशात्मक। देखिए, जो आदर्शवादी होता है, हर व्यक्ति, हर बच्चा उसके नक्शे कदम पे चलना चाहता है। और एक शिक्षक है तो यहाँ पे आपके दिमाग में आ रहा होगा कि शिक्षाप्रद होना, तो शिक्षाप्रद के साथ भी जो अध्यापक का नेचर है वो आदर्शवादी होना चाहिए। तो यहाँ से आपका ऑप्शन सी होगा कि शिक्षक का बर्ताव आदर्शवादी होना चाहिए। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है यहाँ पर कि रुचियों के संबंध में निम्न में से क्या सत्य है। आपसे सही बात पूछी जा रही है। रुचियाँ, ये जो हम जो चाहते हैं, हमारी चाहत के बारे में बताया जा रहा है। और इसके ऑप्शन दिए हैं कि रुचियाँ जन्मजात होती हैं, ये ज़रूरी नहीं है, इंसान जिस माहौल में रहता है उसके हिसाब से उसकी रुचियाँ बनती हैं। अगला पॉइंट देखिए, इसलिए ये पॉइंट गलत हुआ और आपसे सत्य पॉइंट पूछा जा रहा है। बी है, रुचियों की उत्पत्ति वातावरण में उपस्थित अवसरों के निर्भर करती है, जो अवसर उन पर निर्भर करती है। अगला पॉइंट देखिए, ये पॉइंट सही लग रहा है, लेकिन हमको चारों ऑप्शंस देखने हैं। रुचियां एक लिंग के बालकों में लगभग समान होती है, ये भी पॉइंट गलत है, क्योंकि देखिए आर्थिक स्थिति के वजह से, एक लिंगी होने की वजह से, हम उम्र होने की वजह से रुचियों में अंतर आ जाता है, इसलिए सी पॉइंट भी आपका गलत है और यहाँ पे ए पॉइंट भी गलत है। अब डी देखिए, रुचियाँ व्यक्तित्व की अतिरिक्त विधि के रूप में होती हैं, इसका कोई तात्पर्य नहीं है, इसलिए ये बी पॉइंट भी गलत हुआ। अब देखिए इस, इसका जो बी पॉइंट है वो देखिए दिया है कि रुचियों की उत्पत्ति वातावरण में उपस्थित अवसरों पर निर्भर करती है। कैसे? देखिए आपके पास जैसे वस्तुएं होती है उसी के हिसाब से, मान लीजिए एक, एक क्लास के दो स्टूडेंट हैं, एक के पास पैसे हैं, एक के पास पैसे नहीं है, तो जिसके पास पैसे हैं वो रुचियां तो उत्पन्न होंगी, लेकिन उन रुचियों को प्राप्त करने में सक्षम वो होगा। तो ऐसी कंडीशन में क्या होता है, आर्थिक स्थिति जिसके पास नहीं है तो वो उन चीज़ों के प्रति आसक्त भी नहीं होता, यानी कि उसमें रुचियां भी नहीं उत्पन्न होती। तो यहाँ से ऑप्शन बी आपका सही हुआ कि रुचियों की उत्पत्ति जो होते हैं वातावरण में उपस्थित जिस तरह का अवसर होता है उस तरह पर निर्भर करती हैं। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है कि जब वयस्क सहयोग से सामंजस्य कर लेते हैं, पॉइंट पर ध्यान दीजिएगा, प्रश्न थोड़ा सा घुमाकर पूछा जाता है लेकिन आंसर एकदम सिंपल होता है।
तो वह बच्चे के वर्तमान स्तर के प्रदर्शन को संभावित क्षमता के स्तर के प्रदर्शन की तरफ प्रगति क्रम के सुगम बनाते हैं, इसे क्या कहा जाता है? और ये आपका प्रश्न जो केवीएस एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। देखिए, कहा जा रहा है कि जब बच्चा कोई कार्य करता है तो उसमें वयस्क लोगों के साम सहयोग से, सामंजस्य से जो बच्चे के लिए कार्य किया जाता है वो उसके स्तर के प्रदर्शन की तरफ प्रगति क्रम को सुगम बनाता है, यानी कि उसको भविष्य में उस कार्य के लिए उसे सुगम बनाते हैं। तो इस स्थिति को क्या कहा जाएगा? यही प्रश्न अभी हमने दो वीडियो पहले देखी थी। शब्दों के जो शब्द थे वो अलग थे, लेकिन भाव यही था। यहाँ पे दिया जाए सहभागी अधिगम, सहभाग नहीं है, यहाँ पे आपने पहले ही दे रखा है कि वयस्क क्या करेंगे, सहयोग करेंगे। प्रश्न में ही आंसर छिपा हुआ है। ऑप्शन बी देखिए, सहयोगात्मक अधिगम, सहयोगात्मक अधिगम शायद ये हो सकता है, लेकिन आगे देखिए समीपस्थ विकास, समीपस्थ विकास नहीं होगा कि समीपस्थ विकास जो जो हर उम्र के बच्चों के साथ होता है। चलिए ऑप्शन सी आपका गलत है, ऑप्शन ए भी आपका गलत है, सहभागी अधिगम। फिर दिया है सहयोग देना, ये पॉइंट देखिए ध्यान दीजिए कि सहयोग देखिए सह सब सब में जुड़ा हुआ है, लेकिन यहाँ पे साफ साफ दिया है सहयोग। बच्चे देखिए सहयोग जब उनके लिए कोई जटिल कार्य होता है तो वहाँ पे वयस्क यानी कि बड़े लोगों से वो हेल्प लेते हैं, तो यहाँ पे क्या होगा, ये सहयोग कहलाएगा आपका। बाकी जो तीन ऑप्शन है वो यहाँ पे गलत होंगे, तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही होगा कि सहयोग देना इस प्रश्न का आंसर सही है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है कि बुद्धि है, बुद्धि क्या है, ये 2016 के एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। सामर्थ्यों का एक समुच्चय है या एक अकेला और जातीय विचार है? ये एक अकेला और जातीय विचार तो समाप्त हुआ क्योंकि बुद्धि के लिए है, न कि जाति विशेष के लिए पूछा जा रहा है। सी है दूसरों के अनुकरण करने की योग्यता नहीं, बुद्धि के होने के कारण इंसान अनुकरण करता है, लेकिन मात्र अनुकरण करना ही बुद्धि नहीं कहलाएगा। फिर दिया है एक विशिष्ट योग्यता, देखिए विशिष्ट योग्यता भी है, लेकिन हम सही रूप में बुद्धि को डिफिनेट नहीं कर सकते यहाँ से। तो देखिए क्या है, बुद्धि एक विशिष्ट नहीं है, क्या है, बल्कि बुद्धि कई सारी होती है। कैसे, एक व्यक्ति में देखिए हम हर समाज में रहते हैं तो हमें एक फैमिली के तौर पे अगर आप हाउस वाइफ हैं या एक फैमिली मेम्बर्स हैं तो देखिए आपको क्या क्या काम करने होते हैं, घर के काम करने होते हैं, बाहर के काम करने, अगर आपकी फैमिली में बच्चे हैं तो उन्हें देखने होते हैं, पढ़ाना है बच्चों को तो उन्हें, तो हर काम के लिए एक अलग सी बुद्धि की ज़रूरत पड़ती है। और हर बुद्धि में कौन कितना एक्सपर्ट है ये देखा, जैसे एक ही फैमिली में मान लीजिए दो बच्चे, दो बच्चों को पढ़ाने में फादर एक्सपर्ट है या मदर एक्सपर्ट कौन है उसे बिठाया जाता है, वो उसकी बुद्धि का विशेष है, वो बुद्धि विशेष है उसकी। तो यहाँ एक विशिष्ट योग्यता नहीं कहलाएगी। और देखिए वही अगर खाना बनाने की बात हो तो खाना बनाने में कौन से फादर है या मदर, तो वहाँ पे भी अगर मदर एक्सपर्ट है तो आप देखिए उनके पास दो तरह की बुद्धि हो गई।
तो अच्छी बुद्धि जिसे कहा सकता है, गुण बुद्धि। तो कहने का तात्पर्य है कि जो समुच्चय, यहाँ पे ना समुच्चय में होता है गुच्छा, अर्थात जिसपे कई तरह की बुद्धियों का गुच्छा होता है, योग्यता होती है, सामर्थ्य होता है, किसी कार्य को करने का जो सामर्थ्य है वो कई होते हैं, वही आपकी बुद्धि होती है। तो यहाँ से ऑप्शन ए आपका सही हुआ। इनकी सामर्थ्यों का एक समुच्चय, यानी कि जिन कार्यों को करने में वो सामर्थ्य है वैसे कार्यों का गुच्छा, यानी कि क्योंकि एक कार्य से आपका लाइफ नहीं चलता, आपको बहुत सारे छोटे बड़े काम करने होते हैं, तो वो कह रहा है कि वो गुच्छा ही बुद्धि है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है यहाँ पे कि हम सभी अपने बुद्धि, प्रेरणा, अभिरुचि आदि के संदर्भ में भिन्न होते हैं। यह सिद्धांत संबंधित है और ये 2005 का एग्जाम में आया हुआ प्रश्न है। क्या है हम, यानी कि एक दूसरे से हम किस तरह से भिन्न है, बुद्धि, प्रेरणा, अभिरुचि आदि के संदर्भ में भिन्न है। आप समझ चुके होंगे कि आपका ये प्रश्न कहाँ से आया है, आपका ये व्यक्तिगत भिन्नता से उठाया हुआ प्रश्न है। और देख रहे हैं यहाँ पे क्लियर हो जाता है, इसमें बहुत ज़्यादा सोचने की क्षमता नहीं, जरूरत नहीं है कि ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही है कि व्यक्तिगत भिन्नता के कारण ऐसा होता है कि हर व्यक्ति बुद्धि, प्रेरणा, अभिरुचि के मामले में एक दूसरे से थोड़ा सा भिन्न होता है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है कि विकास, फिर खाली स्थान दिया है, से की ओर बढ़ता है, और ये आपका केवीएस एग्जाम में आया हुआ प्रश्न है। कैसा अगर विकास होता है बच्चे का तो किस स्थिति में होता है, देखिए हम इसी में भर के देखेंगे। विशिष्ट से सामान्य की ओर होता है, अगर बच्चे का विकास होगा तो कोई विशिष्ट से सामान्य की ओर होगा, नहीं, ये गलत है। फिर दिया है साधारण से आसान की ओर, साधारण तो ठीक है, आसान भी, लेकिन दोनों पॉइंट एक ही जैसे लग रहे हैं, इसलिए बी पॉइंट भी आपका गलत हो गया। सीधे ये देखिए दिया है कि सामान्य से विशिष्ट की ओर, ये हो सकता है, लेकिन हम डी ऑप्शन देखिए जटिल से कठिन की ओर, नहीं सरल से कठिन की ओर होता है और जटिल से कठिन की ओर नहीं होता। ऑप्शन डी भी आपका खत्म हो गया। तो बचा क्या, साधारण से विशिष्ट की ओर बच्चे का विकास होता है। अब देखिए इसको भर के देखिए, विकास सामान्य से विशिष्ट की ओर बढ़ता है, तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही हुआ। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है जब विद्यार्थियों को समूह में किसी समस्या पर चर्चा पर का अवसर दिया जाता है तब उनमें सीखने का वक्र कैसा होगा, और ये आपका 2016 के एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है। कहा जा रहा है कि समूह होगा और उसमें किसी समस्या को लिया जाएगा और उस पर आपकी चर्चा होगी, यानी कि बहस होगा, वार्तालाप होगा। तो ऐसी कंडीशन में जो वक्र बनेगा वो कैसा बनेगा, बेहतर बनेगा, स्थिर होगा, अवनत होगा या समान होगा। अवनत में होता है गिरना। देखिए जब चर्चा होती है तो वहाँ समूह को महत्वता दी जाती है और उस हिसाब से बच्चा अपने डिसीजन लेता है, क्योंकि वो मात्र अपने डिसीजन को ही सबसे ज़्यादा अहमियत नहीं देते, वरन क्या होता है समूह में हर एक बच्चे के डिसीजन को लेते हुए अपना विकास करता है। तो यहाँ पे होगा कि स्थिर, स्थिर नहीं होगा, क्योंकि जब समूह सामूहिक रूप से कोई कार्य होता है तो वो हमेशा आगे चलता है, न कि पीछे। अवनत भी नहीं होगा, समान रहता है, यानी कि न तो वो चढ़ता है ग्राफ, न तो उतरता है, तो ये भी गलत होगा। यानी कि यहाँ पे आप कह सकते हैं कि जो होगा वो बेहतर ही होगा। जब विद्यार्थियों को समूह में किसी समस्या पर चर्चा का अवसर दिया जाएगा तो उनके सीखने का जो वक्र है वो बेहतर होगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है यहाँ पर, निम्न में से कौन एक समस्यात्मक बालक का उदाहरण है? देखिए ऑप्शन देखिए, पिछड़े बालक, मंद बुद्धि बालक, प्रतिभाशाली बालक, चोरी करने वाले बालक। देखा, समावेशी शिक्षा जब आप पढ़ते हैं तो यानी कि ए बी सी जो ऑप्शन है वो उसके अंतर्गत आते हैं। वो समस्यात्मक नहीं होते, समस्यात्मक वो बच्चे होते हैं जो सामाजिक रूप से गलत कार्य करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑप्शन डी आपका कि चोरी करने वाले ये सामाजिक रूप से गलत कार्य को कर रहे हैं। तो यानी कि यहाँ पे आप समस्यात्मक बालक के रूप में कौन आया आपका डी, यानी कि चोरी करने वाले बालक। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है यहाँ पर कि जीन पियाजे के अनुसार कितने वर्ष की आयु तक के बच्चों में संज्ञानात्मक परिपक्वता का अभाव पाया जाता है? यानी कि संज्ञान, यानी कि जो उनका ज्ञान है उसके रूप में अभाव पाया जाएगा किसमें? चार वर्ष में, छह वर्ष में, आठ वर्ष में और बारह वर्ष में। तो क्या परिपक्वता, क्योंकि ज्ञान का विकास परिपक्वता पर कहीं ना कहीं निर्भर करता है। तो परिपक्व कब होगा? जब वो अपनी उम्र के हिसाब से वो कंप्लीट हो जाए। तो यहाँ कहा जा रहा है कि संज्ञानात्मक परिपक्वता का अभाव पाया जाता है, वो परिपक्व नहीं होता संज्ञान की दृष्टि से किस उम्र में? तो ऑप्शन बी आपका सही होगा कि छह वर्ष में। अगला प्रश्न देखिए, और ये वीडियो के आखिरी प्रश्न है। यहाँ पे दिया है कि आउट ऑफ द बॉक्स चिंतन किससे संबंधित है? और ये आपका प्रश्न 2015 के एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है। आउट ऑफ द बॉक्स यानी कि एक समस्या है जिसे बॉक्स के रूप में नहीं दिखाया जा रहा है, तो क्या हो रहा है, वो सम, उस समस्या के बाहर की तरफ सोचता है। तो समस्या के बाहर की तरफ सोचने वाला कौन सा इसमें है? स्मृति आधारित चिंतन नहीं, अपसारी चिंतन हो सकता है, अभिसारी चिंतन हो सकता है, अनुकूलन चिंतन नहीं होगा। देखिए अपसारी चिंतन क्या है, अभिसारी चिंतन क्या है। अभिसारी चिंतन होता है किसी पॉइंट पर आप खुलकर विचार नहीं कर पाएंगे, वो होगा अभिसारी, यानी कि किसी एक पॉइंट पर आप केंद्रित हो जाएंगे। और दिया है अपसारी, अपसारी में होता है फैलाव, यानी कि आप खुलकर किसी पॉइंट पर खुलकर डिसीजन लेंगे, बाहर की तरफ डिसीजन लेंगे। तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पे आउट ऑफ द बॉक्स यानी कि जो बॉक्स है उसके बाहर सोच रहे हैं, तो ये किस ओर जा रहा है, अपसारी चिंतन की ओर इंगित कर रहा है, क्योंकि वो खुलकर सोच रहा है। तो यहाँ से ऑप्शन बी आपका सही हुआ कि अपसारी चिंतन, आउट ऑफ द बॉक्स चिंतन किससे संबंधित है, वो है आपका अपसारी चिंतन। तो फ्रेंड्स आज के लिए के लिए इतना ही, अगली वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।